नमस्कार दोस्तों, आपके लिए एक और वीडियो मैं लेकर आया हूँ, Richard Wellesley. Richard Wellesley पे पिछली बार चर्चा हुई थी, वो आधी अधूरी रह गई थी, उसको मैं कुछ आगे लेकर जाता हूँ। रिचर्ड वेलेस्ली की अगर बात की जाए तो ये है कौन? जैसे कि मैंने पिछली बार बताया था, ये कोई और नहीं बल्कि ये गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल है। क्या है? Governor general of Bengal. मन में आता है ये गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल है क्या? Basically governor general of Bengal कुछ और नहीं है बल्कि एक पोस्ट है। क्या है? एक पद है। इस पद का निर्माण कब किया गया था? तो इस पद का निर्माण किया गया था सन 1773 में। कब? 1773। 1773 जब देखिएगा तो 1773 में एक एक्ट आया था, इसका नाम था रेगुलेटिंग एक्ट। और रेगुलेटिंग एक्ट के तहत ही गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल के पद को बनाया गया था। नाम कितना अच्छा है ना, रेगुलेटिंग एक्ट, क्योंकि नाम है रेगुलेट करना, है ना। जैसे आपके घर में किचन है, किचन के अंदर लगी गैस लगी होगी, गैस में क्या होता है रेगुलेटर, जिसमें हम कम ज़्यादा करने की कोशिश करते हैं। तो ब्रिटेन की गवर्नमेंट ने क्या किया था, ईस्ट इंडिया कंपनी की हरकतों को, उनकी गतिविधियों को नियंत्रित करने के लिए, उसे रेगुलेट करने के लिए ये एक्ट लाया गया था। ये क्यों लाया गया था वो बाद में कभी चर्चा हम लोग करेंगे। और इसी एक्ट के तहत हमने एक पोस्ट बनाया, इसका नाम क्या था, गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल। और इसी पोस्ट के ऊपर समय समय पे बहुत सारे लोग आ चुके थे, जैसे कि वॉरेन हेस्टिंग है, लॉर्ड कॉर्नवालिस है, जॉन शोर है, इस पर आ चुके थे। इसी क्रम में अब हमारे सामने कौन आते हैं, अब हमारे सामने आते हैं एक नया आदमी, इसका नाम है Richard Wellesley. Richard Wellesley की अगर बात की जाए तो रिचर्ड वेलेस्ली का जो टेन्योर है, जो समय है, वो है करीबन सत्रह सौ अट्ठानवे। इसने सत्रह सौ अट्ठानवे से लेकर अठारह सौ पाँच तक शासन किया है, लगभग सात साल, लगभग सात से आठ साल का समय रहा है जब इसने हिंदुस्तान में as a governor general of Bengal के पोस्ट पे काम किया है। इसके बारे में कहते हैं कि जब रिचर्ड वेलेस्ली हिंदुस्तान में आया था तो अंग्रेज़ों का जो कब्जा था, अंग्रेज़ों का जो कब्जा था वो तीन क्षेत्रों पे था। कहाँ कहाँ पे था? ये पूरा जो है आपका बिहार है, ये बंगाल हो गया और बंगाल के बाद उड़ीसा, ये पूरा क्षेत्र था जहाँ पे, जहाँ पे अंग्रेज़ों का प्रत्यक्ष नियंत्रण था और बाकी क्षेत्र जो हैं वो पहले के मुकाबले कमज़ोर हो गए थे। लेकिन जब सन 1805 में जब रिचर्ड वेलेस्ली हिंदुस्तान से जाएगा तो अंग्रेज़ों का कब्जा न केवल इन क्षेत्रों पे होगा बल्कि पूरा हैदराबाद, हैदराबाद, तमिलनाडु के अंदर जो कर्नाटक राज्य है वो, उसके बाद में केरल के अंदर त्रावणकोर, उसके बाद पूरा मैसूर, मराठे, मराठे महाराष्ट्र में है, गुजरात में पूरा वो, राजपूताना क्षेत्र के बहुत सारे एरिया और बीच में जितने भी एरिया थे उन सब पे अंग्रेज़ों ने क्या किया, कहीं पर डायरेक्ट और कहीं पर इनडायरेक्ट कंट्रोल किया। कह सकते हो कि जब अंग्रेज, जब रिचर्ड वेलेस्ली हिंदुस्तान आता है तो उसका कब्जा या अंग्रेज़ों का कब्जा कुछ एक क्षेत्र तक सीमित था, लेकिन जब रिचर्ड वेलेस्ली हिंदुस्तान से जाता है तो अंग्रेज़ों का कब्जा जो है हिंदुस्तान के बहुत बड़े क्षेत्र पर हो गया था, जिसके लिए जिम्मेदार रिचर्ड वेलेस्ली भी है और इससे पहले की जो गवर्नर जनरल रहे हैं उनका भी योगदान है। जैसे वॉरेन हेस्टिंग हैं, लॉर्ड कॉर्नवालिस हैं, इन्होंने बहुत सारी नीतियाँ चलाई, युद्ध किए जिसके माध्यम से राज्य कमज़ोर हो गए और ये राज्य इतने कमज़ोर हो गए थे कि जिनको रिचर्ड वेली ने, हाँ, रिचर्ड वेलेस्ली ने अपनी नीतियों के माध्यम से अपने नियंत्रण में लिया।
और नियंत्रण में लेने के बाद में, नियंत्रण में लेने के बाद में इसने एक इसने एक नीति चलाई थी, उस नीति का नाम क्या था? याद रखिएगा, जब भी रिचर्ड वेलेस्ली की बात करते हैं तो रिचर्ड वेलेस्ली के बारे में याद रखिएगा, एक नीति, इसका नाम है सहायक संधि। क्या नाम है? सहायक संधि। अभी सहायक संधि का बैकग्राउंड क्या है? सहायक संधि का बैकग्राउंड क्या है? सहायक संधि का बैकग्राउंड सर ये है, सिंपल सी बात है कि जब मैंने फिर वही बात बोलूँगा कि जब रिचर्ड वेलेस्ली आ रहा है तो उसके आने से पहले भारत में जो राजे रजवाड़े हैं बड़े ताकतवर थे, लेकिन जब अंग्रेज़ों ने भारत की राजनीति में हस्तक्षेप करना शुरू किया तो भारत के राजे रजवाड़े अब पहले जैसे ताकतवर नहीं रह गए हैं। चाहे बात हम मैसूर की करें, चाहे मराठों की बात करें, चाहे हैदराबाद के निज़ाम की बात करें, चाहे वो त्रावणकोर की बात करें, चाहे हम जो है मराठों की बात करें, चाहे वो राजपूतों की बात करें, वो पहले जैसी स्थिति नहीं रह गई है। तो ये जो राजे महाराजे हैं वो बहुत ज़्यादा क्या हो गए हैं, कमज़ोर। और अगर ये राजे महाराजे कमज़ोर हो गए हैं रिचर्ड वेलेस्ली के समय तक आते आते, तो ज़रूरी है कि जो कमज़ोर हो गया है उसको पूरी तरीके से ख़त्म कर दो, उसको पूरी तरीके से ख़त्म कर दो, उसको अपने कंट्रोल में ले लो। क्योंकि अगर आपने ऐसा नहीं किया तो जो व्यक्ति आज कमज़ोर है, ज़रूरी नहीं है कि कल भी कमज़ोर रहे, हो सकता है कि कल वो ताकतवर हो जाए। तो वो व्यक्ति ताकतवर हो इसके लिए उससे ज़रूरी है कि उससे पहले आप उसको अपने कंट्रोल में ले लो। और किसी व्यक्ति को कंट्रोल करने के दो तरीके हैं, किसी भी व्यक्ति किसी भी राज्य को कंट्रोल करने के दो तरीके हैं। पहला है इनडायरेक्ट, पहला है इनडायरेक्ट कंट्रोल और दूसरा है डायरेक्ट कंट्रोल। अब दोनों में क्या अंतर होता है? देखो, डायरेक्ट कंट्रोल का मतलब होता है, <clears throat> माफ़ कीजिएगा, प्रत्यक्ष नियंत्रण का मतलब होता है कि आप जाइए और राजा का राज्य छीन लीजिए, राजा को मार दीजिए, राजा का राज्य छीन लीजिए। अब आप ऐसा करोगे तो समस्या बहुत ज़्यादा है। समस्या क्या होगी? आप मान के चलिए कि आप किसी भी राजा के पास जाते हो, राजा को बोलते हो कि हम तुम्हारा राज्य छीन लेंगे, तो क्या वो आपको छीनने देगा? नहीं छीनने देगा ना। वो मरने मारने पे उतर आएगा, जैसे कि अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में हुआ। जब झांसी की रानी से उनका राज्य छीना गया तो मरने मारने पर उतर आई थी, मैं अपनी झांसी नहीं दूंगी। और यही बात हुआ था अवध के नवाब के साथ में, जब अवध के नवाब अवध का जो राज्य छीन लिया गया तो बेगम हजरत महल जो है वो लखनऊ में जो है मरने मारने पे आ गई थी। और ऐसा बहुत जगह आपको देखने को मिला। तो किसी भी राज्य को आप हड़पने की कोशिश करोगे, उसको छीनने की कोशिश करोगे, उसका ब्रिटिश साम्राज्य में विलय करने की कोशिश करोगे, राजाओं की जो सुविधाएं बंद कर दोगे, तो राजा जो है मरने मारने पर उतर आएगा। और राजा अकेले मरने मारने पर थोड़ा उतर आएगा। राजा किंग जो है वो अकेले मरने मारने पर नहीं आएगा, राजा जो है अपनी प्रजा को भड़का देगा। और प्रजा को क्योंकि सर राजा और प्रजा का संबंध बहुत मजबूत होता है, और राजा जब प्रजा को भड़का देगा, प्रजा भड़क जाएगी, और प्रजा भड़क गई तो फिर अंग्रेजों के लिए और दिक्कत हो जाएगी। अंग्रेज प्रजा जो है अंग्रेजों को मारने में उतर आएगी।
इसीलिए प्रत्यक्ष नियंत्रण में अभी समस्या है कि एक तो राजा जो है आ, मरने मारने पर उतर आएगा, दूसरा जो है प्रजा मरने उतर आएगी। तो अगर दोनों जन, प्रजा और राजा दोनों मरने मारने पर उतर आएँगे तो इस तरह के इस तरह के मरने मारने वाली स्थिति को दबाने के लिए हमें क्या चाहिए? हमें चाहिए आर्मी। लेकिन समस्या क्या है? समस्या ये है कि अंग्रेज़ों के पास भी उतनी आर्मी नहीं है। आर्मी है लेकिन उतनी नहीं है कि जितने हम एक बड़े विद्रोह को कुचल पाएँ। दूसरा, इनके पास अभी रिसोर्सेज भी नहीं है। इनके पास में क्या नहीं है अभी? रिसोर्सेज भी नहीं है। आर्मी भी नहीं है, रिसोर्सेज भी नहीं है। तो अभी क्या भलाई है कि आप राजा के ऊपर क्या करिए, आप प्रत्यक्ष नियंत्रण करिए। प्रत्यक्ष नियंत्रण करने में समस्या है। एक कहावत आपने सुनी होगी, जो मोटी दीवार होती है, मोटी दीवार को कभी एक हथौड़े के वार से तोड़ा नहीं जाता है। क्योंकि अगर आपने एक मोटी दीवार को एक हथौड़े के वार से तोड़ने की कोशिश की तो मोटी दीवार अपने साथ साथ छत को भी नीचे ले आती है। कई बार प्रयास कीजिए, आसानी से टूटेगी दीवार और छत भी ढहेगी नहीं। इस तरह का प्रयास करना था कि साम्राज्य पे खतरा भी ना आए और राज्य को एनेक्स भी कर लिया जाए, राज्य को ब्रिटिश साम्राज्य का हिस्सा धीमे धीमे बना भी लिया जाए। समझ में आ रहा है? एक और समस्या, एक और बताता हूँ मैं आपको कि अप्रत्यक्ष नियंत्रण, अप्रत्यक्ष तरीके से नियंत्रण करने का प्लान इन्होंने और क्यों बनाया? अप्रत्यक्ष तरीके से नियंत्रण करने का प्लान इसलिए बनाया कि एक तो उनकी स्थिति अभी ऐसी नहीं है, उतनी बड़ी सेना नहीं है, इतने संसाधन नहीं है, लोग विरोध कर सकते हैं, विरोध बाद में भी होगा। लेकिन एक और समस्या है, नेपोलियन जो फ्रांस का जो शासक है, फ्रांस का जो शासक है, ठीक है, उसका नाम क्या है? नेपोलियन। ये वो वक्त है जब नेपोलियन बोनापार्ट, नेपोलियन बोनापार्ट भारत के नॉर्थ वेस्ट, भारत के नॉर्थ वेस्ट से भारत पे अटैक करने की संभावना खुली हुई थी। और अंग्रेजों को इस बात का भय था कि अगर नेपोलियन भारत पर अटैक कर दिया तो हमारा क्या होगा, क्योंकि हम एक तरफ राजाओं को, एक तरफ राज्यों का राज्य छीन रहे होंगे, राजाओं से उनका राज्य छीन रहे होंगे, वो सड़क पर उतर के आए होंगे कि हमको तुमको मार देंगे, दूसरी तरफ नेपोलियन आक्रमण कर देगा, तो एक साथ दो फ्रंट पे क्या हो जाएँगे, एक साथ दो फ्रंट पे युद्ध होना शुरू हो जाएगा। और मैं कई बार अपने क्लास में बताया भी हूँ कि एक अच्छा प्रशासक, अच्छा एडमिनिस्ट्रेटर, एडमिनिस्ट्रेटर एक साथ दो फ्रंट पे कभी युद्ध करता ही नहीं है। और अगर दो फ्रंट खुल गए, दो फ्रंट खुल गए तो आपको एक फ्रंट को क्या करना पड़ेगा, बंद करना पड़ेगा। फॉर एग्जाम्पल, आप मेडिकल की तैयारी, एमबीबीएस की तैयारी, ठीक है, नीट की तैयारी और एक साथ यूपीएससी की तैयारी आप नहीं कर सकते। अगर नीट और मेडिकल की, नीट और यूपीएससी की तैयारी साथ साथ किया तो ब्लंडर हो जाएगा। आपको चुनना पड़ेगा, या तो हमें यूपीएससी की तैयारी करनी है या तो हमें नीट की तैयारी करनी है, क्योंकि दोनों अपने आप में क्या है, बहुत बड़े पिलर हैं, दो बड़े बड़े फ्रंट हैं, तो एक साथ दो फ्रंट पे युद्ध किया ही नहीं जा सकता, क्योंकि आप फोकस ही नहीं कर पाओगे, आप दोनों जगह हारोगे। इसीलिए अंग्रेज जानते थे ये वो वक्त नहीं है जब राज्यों पे प्रत्यक्ष नियंत्रण किया जाए, क्योंकि अगर प्रत्यक्ष नियंत्रण किया, राजा भी मारेगा, जनता भी मारेगी, हमारे पास रिसोर्सेज भी नहीं है, ऊपर से नेपोलियन आ जाएगा तो हम चारों तरफ से घेर के मार दिए जाएँगे। इससे अच्छा क्या है, राज्यों पर आप प्रत्यक्ष नियंत्रण करो।
समझ में आ रहा है? आप प्रत्यक्ष नियंत्रण करेंगे तो क्या फ़ायदा होगा? आप प्रत्यक्ष नियंत्रण करेंगे, आप प्रत्यक्ष नियंत्रण करेंगे तो फ़ायदा ये होगा, पहली बात तो हम राजा को ज़िंदा रखेंगे, राजा को ज़िंदा रखेंगे और ज़िंदा रखने के बाद उसका राज्य उससे नहीं छीनेंगे, उसका राज्य उससे नहीं छीनेंगे। ऐसा नहीं कि उसके इलाके नहीं छीनेंगे, उसके बहुत सारे इलाके छीन लेंगे, लेकिन उसका राज्य उसको दे देंगे, अपना राज्य चलाओ, ठीक। लेकिन अब राज्य चलाओगे कैसे, राज्य को चलाओगे कैसे, ये तुम डिसाइड नहीं करोगे, ये हम डिसाइड करेंगे। राज्य चलाओगे कैसे ये तुम डिसाइड नहीं करोगे, ये हम डिसाइड करेंगे। समझ में आ रहा है? तो गद्दी पर बैठेंगे राजा को, बैठाएँगे राजा को, सुविधा देंगे राजा को, लेकिन नीतियां कौन तय करेगा? अब फॉर्मली नहीं बोला गया है, इनफॉर्मली बोलना हो, इनफॉर्मली बोलना हो कि अंदर की नीतियां कौन तय करेगा, अंग्रेज तय करेंगे। समझ में आ रहा है? तो अब क्या है, उनकी सेना का इस्तेमाल अपने फेवर में, रिसोर्सेज का इस्तेमाल अपने फेवर में, ठीक है, ताकि अगर नेपोलियन ने आक्रमण किया भी तो नेपोलियन को रोकने के लिए हमारे पास सेना भी होगी, पैसा भी होगा, राजाओं का सपोर्ट भी होगा। समझ में आ रहा है? इसीलिए प्रत्यक्ष तरीके से कब्जा करने में बहुत बड़ी समस्या थी, इस बात को रिचर्ड वेलेस्ली ने महसूस कर लिया था। बात समझ में आ गई है कि एक पर तरीके से इनडायरेक्ट कंट्रोल करेंगे और इनडायरेक्ट कंट्रोल करने के बाद में राजा का एक तो हम उसको बोलेंगे ना कि देखो हमें तुम्हारा राज्य नहीं हड़पा है, तुम पर एहसान किया है, ठीक है, और उसके बाद में उसका राज्य का जो साधन है, राज्य की आर्मी अपने फेवर में इस्तेमाल करेंगे, किसके खिलाफ? नेपोलियन के खिलाफ। धीमे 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 जब हम किसी राज्य पे इनडायरेक्ट कंट्रोल कर लेंगे, राज्य की सेना खत्म कर देंगे, राज्य की विदेश नीतियां अंग्रेज तय करेंगे, अंग्रेज राजाओं के दरबार में एक ब्रिटिश रेसिडेंट रहेगा जो राजा को सहायता करेगा, वो सहायता के नाम पे केवल दरबार के अंदर गुटबाजी करवाएगा। जैसे गद्दी को लेकर दो वारिस होंगे, तुम बड़े योग्य आदमी हो, तुम में बड़ी क्षमता है, बड़े भैया तो बेवकूफ़ आदमी हैं, ठीक है, मार दो मार दो बड़े भैया को, बड़े भैया से बोल रहे हैं छुटका बेकार है, उनको पता चला कॉन्स्पिरेसी आपके खिलाफ करता है, तो दरबार में भाइयों को लड़ाता रहेगा। ऐसे तत्व जो आपस में क्लैश कर सकते हैं उनमें आग लगाता रहेगा, तो सिस्टम को अंदर से खोखला करेगा। क्या करेगा? खोखला करेगा। इतना खोखला करेगा, इतना खोखला कर देगा, इतना खोखला कर देगा कि प्रशासन के नाम पे कुछ बचेगा ही नहीं। और ये इतने कमजोर हो जाएँगे कि अब जब समय बहुत व्यतीत हो जाएगा, राजा जो है अंदर से खोखला हो जाएगा, राज्य का सिस्टम खोखला हो जाएगा, और अंग्रेज देखेंगे कि राज्य विरोध करने की स्थिति में नहीं है, और किया भी तो कुचल देंगे हम, किया भी तो कुचल देंगे, क्योंकि तब तक तब तक आते आते अंग्रेजों के पास रिसोर्सेज भी होंगे। जैसे कि आपको बताऊँ, 1848, 1848 तक आते आते जब भारत में गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया के पोस्ट पर आया, मैंने एक वर्ड बोला है गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया, क्योंकि जो गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल का पोस्ट है वो इंडिया में कन्वर्ट हो गया था। 1748 में जब गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया के पोस्ट पर आया लॉर्ड डलहौजी, आप सबने नाम सुना होगा लॉर्ड डलहौजी, तो लॉर्ड डलहौजी कब आता है?
Richard Wellesley के आने के 50 साल के बाद, जब 50 साल बाद आता है तो डलहौजी सबसे पहले क्या बोलता है? हड़प की नीति। की नीति का नाम देखिए कितना अच्छा है, हड़प की नीति। तो बोलते हैं doctrine of lapse, doctrine of lapse, विलय की नीति। हम तुमको हड़प लेंगे, तुम्हारा अपने में विलय कर लेंगे, ठीक है। कैसे नहीं, पॉलिसी लैप्स हो गई है, रिचार्ज लैप्स हो गया, लैप्स मतलब खत्म हो गया है। आपके मन में सवाल नहीं आता है कि अंग्रेजों ने, अंग्रेजों की इतनी हिम्मत पैदा मन में पैदा हो गई कि वो कह रहे हैं कि राज्य को हड़प लेंगे, राज्यों पे डायरेक्ट कंट्रोल कर लेंगे। या कहा, क्योंकि अंदर से इतना खोखला कर दिया था, इतना खोखला कर दिया था इन राज्यों को कि अभी विरोध करने की स्थिति में थे नहीं। और अंग्रेजों को पता था इन 50 सालों में हमने उनकी आर्मी को अपने फेवर में कर लिया है, उनके रिसोर्सेज को अपने फेवर में कर लिया है, और अगर इन्होंने विद्रोह किया तो मारेंगे भी बहुत। समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? और जो कि हुआ अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में, बात समझ, बात समझ में आ रही है? तो पहले अंग्रेजों ने क्या किया, पहले अंग्रेजों ने परिस्थिति को ध्यान में रखकर सहायक संधि के नाम पर इन्होंने क्या किया, पहले राज्यों पर अप्रत्यक्ष नियंत्रण किया और धीमे-धीमे जब राज्य को अंदर से खोखला कर दिया, जब राज्यों को अंदर से खोखला कर दिया तो खोखला करने के बाद क्या किया, उस पर डायरेक्ट कंट्रोल किया, क्योंकि उन्हें पता था डायरेक्ट कंट्रोल करेंगे तो विद्रोह तो होगा ही होगा, लेकिन अब जब विद्रोह होगा तुम्हारे पास सेना भी है, रिसोर्सेज भी हैं, अंदर की जानकारी भी है, अंदर से प्रशासन को इतना खोखला कर दिया है केवल नाम के राजा बचे हैं, और तब उनके विद्रोह को दबाना आसान होगा, जो कि अठारह सौ सत्तावन की विद्रोह में हुआ। समझ में आया? और इस तरीके से अंग्रेजों ने क्या किया है, भारत का जो कंक्वेस्ट है वो अलग-अलग तरीके से अलग-अलग नीतियों के माध्यम से किया। इसी पर एक सवाल आया यूपीएससी में एक बार कि अंग्रेजों की भारत विजय कहाँ तक लगती है कि एक आ, काल्पनिक है, मतलब एक तरह से जो है वो प्री प्लान नहीं है। मतलब आपको समझिएगा, जब अंग्रेज भारत में आते हैं तो वो ये प्लान करके नहीं आए थे कि हम भारत में पॉलिटिकल कंक्वेस्ट करेंगे, लेकिन बाद में उनकी जो प्लानिंग है वो पॉलिटिकल कंक्वेस्ट को लेकर चल गई कि हमें भारत की राजनीतिक विजय करनी ही पड़ेगी अगर हमें आर्थिक संसाधनों को अपने फेवर में करना है तो। बात समझ में आ रही है? इस प्रश्न को चर्चा करेंगे अगली क्लास में, लेकिन आशा करता हूँ कि आपको जो डलहौजी की नीति का जो सार है वो समझ में आएगा कि अप्रत्यक्ष नियंत्रण करने में फायदे क्या हैं, प्रत्यक्ष नियंत्रण में करने में नुकसान क्या है, और जब समय बीतेगा, समय बीतेगा तो कैसे हमने अप्रत्यक्ष को प्रत्यक्ष नीति में कन्वर्ट कर दिया। पहले इनडायरेक्ट कंट्रोल फिर डायरेक्ट कंट्रोल, इस तरीके से स्टेप बाय स्टेप चरणबद्ध तरीके से अंग्रेजों ने भारत की राजनीति पे अपना कंट्रोल किया। ठीक है, रेस्ट मुलाकात करेंगे आपसे अगली वीडियो में। वीडियो कैसी लगी आप मुझे कमेंट करके बताइएगा। आपके जो कमेंट होंगे उसका मैं बेहद जो है इंतज़ार करता हूँ। बाकी मुलाकात करेंगे आपसे अगले टॉपिक में कुछ अच्छी चीज़ों के साथ में। ठीक है, thank you.